Hello everybody, welcome to Quant Study, General Knowledge with special reference to J&K। मैं JKSSB accounts assistant के लिए करवा रहा हूँ। मुजस्सिम अख्तर मेरा नाम है। आज हमारा सेकंड लेक्चर है इसका और इसमें मैं आपको हिस्टोरिकल पर्सनालिटीज़ पढ़ाऊँगा। इससे पहले लेक्चर में हमने कुछ स्पेशल पर्सनालिटीज़ पढ़ी थी। आज हम कुछ और मतलब हिस्टोरिकल पर्सनालिटीज़ पढ़ेंगे, मींस हिस्ट्री के बेस पे जो पर्सनालिटीज़ होती हैं वो पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहूँगा which are very important for the examination point of view, so you must answer the questions in the comment section below. What is the total area of Jammu and Kashmir UT? Jammu and Kashmir union territory का टोटल एरिया कितना है? Which is the largest UT in India in terms of area? मतलब लार्जेस्ट यूटी कौन सी है इंडिया में इन टर्म्स ऑफ एरिया? अच्छा, अब करते हैं हमारा लेक्चर स्टार्ट। हिस्टोरिकल, जैसे मैंने आपको बताया, हिस्ट्री के बेस पे हम पर्सनालिटीज़ करने वाले हैं। तो इस सीरीज़ में जो हमारी पहली पर्सनालिटी है उनका नाम है Maharaja Gulab Singh. Okay, he was the founder of royal Dogra dynasty के वो फाउंडर थे, ठीक है। और उन्होंने वो फर्स्ट महाराजा बने princely state of Jammu and Kashmir during the British Raj. अब प्रिंसली स्टेट क्या होता है? जहाँ खुद का राज हो, मतलब खुद के लोगों का राज जहाँ पे होता है उसको हम प्रिंसली स्टेट कहते हैं। तो गुलाब सिंह जो है वो एक हिंदू थे और जमवाल डोगरा राजपूत फैमिली में वो पैदा हुए थे। अच्छा, वो जब तक मतलब 1947 टू 48 जब पाकिस्तान जब तक पाकिस्तान ने इन्वेजन नहीं किया था इंडिया में, तब तक उनकी मतलब वो और उनके सक्सेसर्स ने मैनेज किया यहाँ रहने का, मतलब अपना किंगडम कंटिन्यू रखने का। तो उनकी एबिलिटी और अच्छे जो किस्मत की वजह से उन्होंने 11 साल वो आ, मतलब थ्रोन पे बैठे और रूल किया। ओके, नेक्स्ट पर्सनालिटी जो इसमें हम डिस्कस करेंगे उनका नाम है महाराजा हरि सिंह। महाराजा हरि सिंह जो थे वो लास्ट रूलिंग महाराजा थे। क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, लास्ट रूलिंग महाराजा थे of the princely state of Jammu and Kashmir, ठीक है। तो हिंद मतलब एक हिंदू डोगरा राजपूत थे वो, और वहाँ वो कब पैदा हुए थे? ट्वेंटी थर्ड सितंबर 1895 को पैदा हुए थे अमर महल के पास, मतलब अमर महल के पैलेस में, ठीक है। अच्छा, हरि सिंह ने जो है उन्होंने एक पेज ऑफ ऑनर कह सकते हैं आप सर्व किया था किसको? कर्जन को 1903 में। अच्छा, कहाँ पे किया था? दिल्ली दरबार में। ओके, सो उनके जो अंकल मतलब प्रताप सिंह थे, उनके अंकल जो थे 1925 में उनकी डेथ हो गई तो उसके बाद जो है महाराजा हरि सिंह ने थ्रोन पे बैठ गए, ओके। और उन्होंने जो है ये भी इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि who made the education, sorry primary education compulsory in the state, तो वो थे हमारे Maharaja Hari Singh. This is important. उन्होंने इंट्रोड्यूस किए कुछ ऐसे लॉज जो बैन कर, मतलब जो बैन करने लग गए चाइल्ड मैरिजेस को, और उन्होंने कुछ ऐसी प्लेसेस खोली जहाँ पर जो है लो कास्ट के लोग भी जा सकें वर्शिप के लिए, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास हैं थर्ड पर्सनालिटी जिनका नाम है कुरैशी अल्लाह रखा खान। उनको ज, मतलब कंट्री में, पूरी कंट्री में किस नाम से जानते थे? अल्लाह रखा के नाम से। अच्छा, at the age of twelve वो घर से भाग के तबला सीखने चले गए। अच्छा, उनकी प्रैक्टिस और डेडिकेशन जो थी वो बहुत अच्छी थी, जिसकी वजह से उन्होंने ऑल इंडिया रेडियो, यहाँ पे ऑल इंडिया रेडियो जो कि लाहौर का था, 1936 में ज्वाइन किया और उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री भी मतलब एंटर करी, मतलब फिल्म इंडस्ट्री में भी अपनी एंट्री करी 1943 में। अच्छा, उन्होंने म्यूज़िक भी कंपोज़ किया अंडर ए आर कुरैशी। अच्छा, उनके सन जो थे फजल कुरैशी, तौफीक कुरैशी, मोस्ट नोटेबली जो कह सकते हैं आप जाकिर हुसैन जो थे वो भी बहुत अच्छे तबला प्लेयर्स थे। अच्छा, उस्ताद अल्लाह रखा खान जो थे उनको अवार्ड मिला था पद्मश्री 1977 में, क्वेश्चन आ सकता है। एंड संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड जो मिला था 1982 में मिला था। वो जो है वो एक इम्प्रूव मतलब कंटिन्यूसली इम्प्रूविंग थे किसमें, कंपोजिंग में। और उनको जब आ, किसी मतलब एक उन्हीं का जो बर्थडे था, एट्टीएथ बर्थडे था उनका, और उनको पूछा गया कि आप कुछ वर्ड्स कहें, ठीक है, तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कुछ कहा नहीं, उन्होंने बेसिकली तबला बजा दिया। तो उन्होंने कहा कि this is the language that I know, ठीक है, जो भी ऑडियंस थी वहाँ पे उन्होंने कहा कि यही मेरी लैंग्वेज है। नेक्स्ट हमारे पास है फोर्थ जो इस सीरीज़ में है, उनका नाम है मलिका पुखराज। मलिका पुखराज जो थे वो बहुत फेमस थे गज़ल्स में और फोक सिंगर थे कहाँ के, पाकिस्तान के।
उनको कोर्ट सिंगर भी जो है हरी सिंह सिंह के दरबार में, एंड वहाँ पर वो अराउंड नाइन इयर्स रहे। हरी सिंह के दरबार में जो है उनको अपॉइंट किया गया था एज अ कोर्ट सिंगर और वहाँ पर उनने नाइन इयर्स तक मतलब रहे बाद में, ठीक है। अच्छा, फिर बाद में वो लाहौर माइग्रेट हो गए 1947 में और उनको जो है और ज़्यादा फैम मिल गया वहाँ से, ठीक है। तो वो बहुत मानी जाती हैं, पॉपुलर हैं बहुत इंडिया में भी। तो उनको लीजेंड ऑफ वॉइस अवार्ड जो है वो भी मिला हुआ है। और एक री एडिट की थी एक हफीज़ जन जलंधारीज का सॉन्ग जो है दोबारा से उन्होंने रिनोवेट करके अभी तो मैं जवान हूँ जिस गाने का नाम था, जो कि बहुत से लोगों ने इंडिया में भी एंजॉय किया और पाकिस्तान में भी एंजॉय किया। अच्छा, फिफ्थ पर्सनालिटी जो है इस सीरीज़ में हमारी, उनका नाम है दीन बंधु शर्मा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाली, सॉरी ये वाली Deen Bandhu Sharma. He was an Indian writer, वो एक राइटर थे, JAMMU KASHMIR के ही थे वो भी। और he was known for the writing for the sorry for writing the award winning book Meel Pathar, जो एक अवार्ड विनिंग बुक थी, वो एक कलेक्शन थी बहुत शॉर्ट स्टोरीज़ की, ठीक है। तो इस बुक को जो है बहुत सारे साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला हुआ है। और बंधु शर्मा जो थे वो winner of Jammu and Kashmir के भी रहे हैं किसमें, राइटिंग में इन 1975। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं हम। नेक्स्ट हमारी पर्सनालिटी जो है इसमें, उनका नाम है डॉक्टर रफ़ीक अंजुम। डॉक्टर रफ़ीक अंजुम जो थे वो एक गोजरी पोइट थे और स्कॉलर थे and a researcher of Jammu and Kashmir भी रहे हैं वो। अच्छा, उनको स्टेट लेवल पे जो है बहुत सारे अवार्ड मिले उनकी एक्सेलेंस की वजह से। किसमें एक्सेलेंट एक्सेलेंट थे वो? He was great in literature, so that is why उनको मिला है, मिले हैं ये awards. And he is a member of general council of Jammu and Kashmir academy. किसके मेंबर हैं? Jammu and Kashmir academy of art culture and languages भी रहे हैं वो, ठीक है। और नंबर ऑफ उन्होंने पोइटिक जो है कलेक्शन की हुई है उर्दू में और गोजरी में, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट हो सकती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सेवेंथ जो इसमें कैटेगरी है हमारी वो है डॉक्टर, ये पर्सनैलिटी, सॉरी, उनका नाम है डॉक्टर करण सिंह। डॉक्टर करण सिंह जो थे वो JAMMU से थे। अच्छा, उन वो एक फ़िलासफ़र भी थे, मतलब वो एक रॉयल्टी भी माने जाते थे, एक पोइट भी थे, नेचर लवर भी थे और पॉलिटिशियन भी थे। मींस वो almost he was almost everything whatever we want to do in our life. उनके पास वो ऑलरेडी बहुत चीज़ें थी, उनमें से सभी नहीं कह सकते, but they were almost everything, ठीक है। अच्छा, he was born in France, France में वो पैदा हुए और उनको टाइटल जो है वहाँ पे क्या मिला, that he will take a life time to gain. अच्छा, at a minor age of 18 he was appointed as the regent. उनको अपॉइंट किया गया था। क्वेश्चन आ सकता है कि who was appointed as the regent of Jammu and Kashmir at the age of 18, तो वो ही थे ये। ओके, नेक्स्ट जो हमारी पर्सनालिटी है इसमें, उनका नाम है के एल सहगल। अच्छा, ये हमने पहले भी पढ़ा हुआ है पिछले लेक्चर में भी, चलो कोई बात नहीं, फिर से इसको रिवाइज कर लेते हैं। अब आ गया है इसमें भी तो कर ही लेते हैं। कुंदन लाल सहगल वो एक इंडियन सिंगर थे और एक्टर थे जिनको कंसिडर किया गया था कि first superstar of the Hindi film industry and which was centred in Kolkata during his time. उनका म्यूज़िक जो था वो um, उसने बहुत सेंसेशन क्रिएट की थी throughout India as a youngster. और हाँ, याद रखना किसका म्यूज़िक था वो, पुरान भगत का, ठीक है। तो एज अ यंगस्टर उनने क्या, लता मंगेशकर जो है, आ, माना जाता था कि लता मंगेशकर उनसे शादी करना चाहती थी। फिर से कहना चाहूँगा, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बुक्स में लिखा हुआ है। उनकी एक्टिंग का कैरियर जो है वो फिर से रीडिफाइन कब हुआ, 1935 में, with his drunken title character in Devdas में जो उनने किया था, जो कि डायरेक्ट किसने की थी, पीसी बरुआ ने, ठीक है। अच्छा, in a career of 15 years, 15 साल के करियर में सहगल ने 36 फीचर फिल्म्स की हैं, 28 हिंदी में की है, 7 बंगाली में, एक तमिल में की है। नेक्स्ट जो इस सीरीज़ में है उनका नाम है पद्मा सचदेव। पद्मा सचदेव, अच्छा, she is the first modern woman poet of Dogri language. She has published several poetry collections including Meri Kavita Meri Mere Geet, Meri Kavita Mere Geet, that has won Sahitya Akademi Award in 1971. She has also received Padma Shri in 2001 and Kabir Samman for poetry for the year 2007 to 08. वो पहली मॉडर्न वुमेन है डोगरी लैंग्वेज की जो पोइट रही हैं। अच्छा उनने पब्लिश की हैं बहुत सारी पोइट्रीज़ अपने time पे, जैसे कि मेरी कविता मेरे गीत, जिन मतलब जिसने क्या जीता हुआ है? साहित्य अकेडमी अवार्ड इन 1971 अच्छा उनको पद्मश्री अवार्ड 2001 में मिला एंड कबीर समन जो है पोइट्री के लिए उनको अवार्ड मिला 2007 टू 2008 में। अच्छा नेक्स्ट जो इसमें हमारी पर्सनैलिटी है अलेवेंथ इस सीरीज़ में जो है उनका नाम है शम्मा जैन। शम्मा जैन एक इंडियन डिप्लोमेट है जो कि as an ambassador of India to the Republic of Panama Costa Rica and Nicaragua से मतलब एसोसिएटेड हैं, ठीक है? तो उसके एम्बेसडर भी हैं, एम्बेसडर याद रखना है आपने। अच्छा earlier she was India's ambassador to Ivory Coast, Liberia, Sierra Leone and Guinea from 2008 to 2011। अच्छा 2008 से 2011 तक वो इंडिया की एम्बेसडर रही हैं to to what Ivory Coast, Liberia, Sierra Leone and Guinea. कब से कब तक? 2008 टू 2011। ये आपको याद रखना है। शी अकम्प्लिश्ड हर एजुकेशन, उन्होंने अपनी एजुकेशन जो है मास्टर्स डिग्री से की, मतलब मास्टर्स डबल मास्टर्स डिग्री की कहाँ से? जे एन यू से की, फ़िलासफ़ी में और पॉलिटिक्स में। अच्छा उन्होंने जो है she began her diplomatic career with the Indian Foreign Service in 1983 में उन्होंने अपना जो डिप्लोमेटिक करियर है इंडियन फॉरेन सर्विस यानी कि आईएफएस में अपना करियर कब स्टार्ट किया? 1983 में। 1983 में ये one of the most important जो है पर्सनैलिटी है। ओके, उसके बाद लास्ट आज की जो पर्सनैलिटी है मतलब हिस्टोरिकल पर्सनैलिटी को आज हम एंड करने वाले हैं, तो उनका नाम है सीमा सेगाल। सीमा सेगाल जिनको हम बुलबुले KASHMIR भी कहते हैं, उनको जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहा है उर्दू पोइट्री में और इंडो पाक मतलब इन हिंदुस्तान और पाकिस्तान की पीस में जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहा है अभी तक। सीमा सेगाल एक ऐसी अकेली औरत रही हैं इंडिया में या पाकिस्तान में जिन्होंने पूरा एक कॉन्सर्ट अलामा इकबाल जो है उन पे ही लिखा हुआ, मतलब उन पे ही उन पे ही किया हुआ है। मेरे कहने का मतलब बेसिकली क्या है कि उन्हीं की जो पोइट्री है उन्हीं की पोइट्री पे मतलब आ, किया हुआ है। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं सितारों से आगे जहाँ और भी है, तो ये जो है फर्स्ट सोलो एल्बम उन्होंने रिलीज़ की थी। ओके, तो आज के लिए इतना ही करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much for watching this video.